नमस्ते दोस्तों एक बार की बात है राधा नाम की एक लड़की अपने पीता के साथ रहती थी उसकी मा बच्चपन में ही गुजर गई थी वह अपने घर का काम करती फिर कालेज जाती कालेज जाते समय रोज रास्ते में एक जगर पच्चियों को डाना डालती थी उसके घर में भी दो पच्ची थे जिनको वह रोज डाना डालती थी एक दिन उसको पच्चियों को डाना डालते जमीदार के बेटे ने देख लिया उसने अपने पीता से जाकर राधा से साधी कर राधा अपने घर के पिजरे के दो पच्छी भी लेकर ससुरा ला गई वहम उन पच्छीयों को रोज दाना डालती थी राधा की सास को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं था वहम उन पच्छीयों को परिशान करती थी वहम उनका दाना पाने जमीन पर फेंग देती थी एक दिन राधा की सास ने पच्छियों का पिजरा ही जमीन पर फिंग लिया। उसी यह करते हुए राधा ने देख लिया। राधा ने मना किया तो उनकी सास ने राधा स्कुर्ब डांट दिया। इन सब बातों से राधा परिशान रहने लगी। एक दिन राधा के पती ने परिशानी का कारण पूछा तो उसने सारी बान बता दी। उसके पती ने राधा को पच्छियों की भलाई के लिए उनको पार्क में छोड़ने की सलाह दी। अपने पती के कहने पर राधा ने उन दोनों पच्छियों को बाकी के पच्छियों के जाना देने पार्क में जाती थी अब सभी पार्क के पच्छी राधा के अच्छे मित्र बन गए थे पच्छी अब राधा के घर पर भी आने लगे राधा की सास को अब यह बात पता चली तो वह गुस्सा हुई वह राधा को उसके माय के शोड़ने के लिए उसको साथ लेकर रास्ते में कुछ चोरों ने राधा की सास के गहने चुराने की कोशिश की तब ही राधा के पच्छियों ने आकर चोरों पर हमला किया जिससे चोर भाग गये इसके बाद राधा और उसकी सास घर ही लोटाए अब राधा की सास की सोच पच्छियों के प्रतिक मदल चुकी थी उन्होंने राधा से कहा अब हम दोनों छिडियों को दाना देना चला करेंगे और पहले के दो पच्चियों को घर वापिस लेकर आएंगे यह बात सुनकर राधा बहुत खुश हुई सीख इस नहाने से हमें यह सीख मिलती है कि हमें जानवरों से अच्छा व्यावार करना चाहिए धन्यवाद दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्त